नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे अजन्मे ऋण ऋण के बारे में कि हमारी कुंडली में ऐसे क्या कारण बन जाते हैं कि राहु ऋण का ग्रह बन जाता है, जिस वजह से हमारी लाइफ में राहु से संबंधित और खाना नंबर 12 से संबंधित हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं। देखिए, लाल किताब के अनुसार इंसान ऋण के प्रभाव में आता है क्योंकि हमारे पूर्व जन्मों में हमारे द्वारा या हमारे पूर्वजों द्वारा कुछ गलतियां की होती हैं जिनका प्रभाव हमें इस जन्म में भुगतना पड़ता है। ऐसा क्यों कि हम ही क्यों भुगत रहे हैं, सबसे पहले इसका लॉजिक समझिए कि आपके पिता जीवित हैं और आप उनकी संतान हो और आपके पिता ने जगह-जगह से कर्ज उठा रखा है और इसका मतलब ये है कि आपने अपने पिता की जिम्मेवारी, अपने पिता की परेशानियां अपने सिर मढ़ रखी हैं। ये कहावत है कि पिता का कर्ज पुत्र ही चुकाता है, तो यहाँ पर जो जीवित है, जो इस समय जीवित है वो हो आप, और अपने पूर्वजों का जो ऋण है उनके द्वारा की गई गलतियों का भुगतान आपको ही करना है। यानी कि जो जीवन आपको मिला है इस जीवन में आप ऋण से पीड़ित जो समस्याएं हैं उनका भोग करते हो। और ये ऋण ज़रूरी नहीं आपको ही परेशान कर रहा है, ये ऋण आपके खून के संबंधी जितने रिश्तेदार हैं, जितने कुटुंब संबंधी हैं, उनको भी परेशानियां देता है। कम या ज़्यादा वो डिपेंड करता है कि कुंडली में और ग्रह स्थिति क्या है। आपने देखा होगा कि ये अजन्मा ऋण यानी कि खाना नंबर 12 से संबंध रखता है। अगर खाना नंबर 12 में राहु के दुश्मन जैसे कि सूर्य, मंगल या शुक्र आ जाते हैं, तब इस केस में राहु ऋण का ग्रह बन जाता है और राहु से संबंधित परेशानियां जैसे कि आपके साथ अकारण घटनाएं होनी शुरू हो जाती हैं। आपने जीवन लिया एक अच्छे परिवार में, पर जैसे जैसे बढ़ते गए आपके परिवार की सारी सुख समृद्धि और पैसा खत्म होता गया। आप मुसीबतों में घिरते गए, जैसे जैसे आप बड़े हुए वैसे वैसे आपके जीवन की मुसीबतें बड़ी हो गईं। आपके जीवन में ये लक्षण क्या देता है? किताब में लिखे हुए लक्षणों के अलावा भी कुछ लक्षण हैं जो कि प्रैक्टिकली देखे जाते हैं। अब प्रैक्टिकल लक्षण क्या है? आपके पास इतना पैसा था कि आप बुलंदियों को छू रहे थे, आप आसमान यानी कि आप अर्श पर थे, पर एक दिन ऐसा आया कि आप दाने दाने को मोहताज हो गए, आप पैसे पैसे को मोहताज हो गए। ये कारण है एक अजन्मे ऋण का। और दूसरा कारण ये होता है कि आपके पास जितना धन धन जमा हुआ, जितना पैसा जमा हुआ, आपका पैसा एकदम से हॉस्पिटल के खर्चों में चला गया। जैसे कि किडनी की प्रॉब्लम्स होती हैं, किसी को लिवर की प्रॉब्लम्स होती हैं, कई बार किडनी ट्रांसप्लांट के लिए बोल दिया जाता है, कई बार किसी को कैंसर या लाइलाज बीमारी शुरू हो जाती है, उसके बड़े-बड़े खर्चे शुरू हो जाते हैं। आपके मेडिकल इंश्योरेंस उस समय बिल्कुल छोटे पड़ जाते हैं और आपके घर में की हुई जमा पूंजी सब इसी रास्ते यानी कि हॉस्पिटल के बिलों में जाती है। ये होता है अजन्मे ऋण का मुख्य लक्षण।
यानी कि आप एक बुलंदियों पर थे, आपकी जीवन सही चल रहा था, पर अचानक से ऐसी घटनाएं आईं कि आपका सारा जीवन अस्त व्यस्त हो गया। यहाँ पर कारण बन जाता है ऋण का, और ज़रूरी नहीं कि सिर्फ और सिर्फ अजन्मे ऋण का ही आपके ऊपर उस समय असर आ रहा हो, आपकी कुंडली में और ऋण भी उस समय प्रभावी होंगे, उनका भी इफेक्ट्स आपके जीवन में जहर घोलने का काम कर रहा होगा। तो ज़रूर से ज़रूर आपको ये चेक करना है कि आपकी कुंडली में खाना नंबर 12 में अगर मान लीजिए 12 या फिर 2 5 9, अगर 12 ये खाने भी अगर कहीं पर पीड़ित हैं बृहस्पति के दुश्मन जैसे कि राहु, शुक्र या बुध से, तो समझ लीजिए यहाँ पर पितृ ऋण बन गया। और पितृ ऋण के साथ साथ और भी ऋण अगर हैं तो उनका उपाय भी लाजमी बन जाता है और बहुत ज़रूरी बन जाता है कि हमें ये उपाय करना है। अब कई बार क्या होता है कि हम पितृ ऋण के उपाय, पितृ दोष के उपाय करवा लेते हैं, एक बार पूजा करवा ली तो बंद हो गया, यानी कि हमने ये समझ लिया कि एक बार पूजा करवा ली तो हम इस ऋण से मुक्त हो गए। ऐसी गलती दिमाग में मत पालिए। जो ऋण आपके ऊपर बना हुआ है उस ऋण का प्रभाव जरूरी नहीं कि एक बार में निकल जाए, क्योंकि किसी भी पापों का पश्चाताप जब हम करते हैं तब उसका एक तपस्या का समय होता है, यानी कि आपने वो तपस्या एक उपाय के रूप में करी और इस तपस्या का फल हो सकता है आपको 10 बार करने में मिले, हो सकता है 50 बार करने में मिले, हो सकता है कई बदकिस्मत ऐसे होते हैं जिनको इस जन्म में ही उस ऋण से मुक्ति नहीं मिलती है। तो ये किस्मत आपकी है कि आप उस ऋण से कितनी श्रद्धा डालकर अपने उपायों में, आप अपने उपायों से एक श्रद्धा से कांटेक्ट करके आप अपने उपायों को और ज़्यादा इफेक्टिव बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि पितृ ऋण के लिए ही हमें वो श्रद्धा जागृत रखनी है अपने अंदर। हम कोई भी उपाय करते हैं, हमें हमारी वो पॉजिटिव एनर्जी हमारे किए हुए कर्मों में शामिल होती है, तभी उपाय का एक, एक एक्चुअल इफेक्ट हमारे ऊपर आता है। अगर हम सही ढंग से, सही मन से, सही श्रद्धा और सही विश्वास से कोई उपाय करते हैं तो 100% वो काम करता है। तभी तो कहा जाता है भगवान भोले शिवलिंग पर आप एक लोटा जल भी चढ़ा दोगे और सच्चे मन से चढ़ा दोगे तो वही आपके लिए अमृत बन जाता है और आपके जीवन में अमृत का काम करता है। तो हर एक उपाय के पीछे श्रद्धा अपने जीवन में ज़रूर अपने मन में बिठा के रखिए। अगर आपका भरोसा नहीं है तो मत करिए कोई उपाय और जूझिए अपनी परेशानियों से, पर जो भी उपाय करें श्रद्धा और विश्वास से करें, क्योंकि भगवान आपके विश्वास में ही बसा हुआ है। अब बात करते हैं इस ऋण की। देखिए, खाना नंबर 12 में जब सूर्य, मंगल या शुक्र आएगा तब इस केस में राहु प्रभावित हो जाएगा। राहु जब प्रभावित हो जाएगा तो राहु संबंधित आपके जीवन में परेशानियां आनी शुरू हो जाएंगी। वो परेशानियां आपके घर में लंबी बीमारियां ला सकती हैं, यानी कि आपके दुश्मन भी खड़े हो सकते हैं। और कई बार ऐसे लोगों के अब लाल किताब के अनुसार जो इसमें मुख्य निशानियां दी गई हैं वो ये दी गई हैं कि ऐसे अगर हम कारण की बात करें तो कारण यह है कि आपने किसी ना किसी, आपने या आपके पूर्वजों ने किसी न किसी के साथ इतना बड़ा धोखा किया, इतना बड़ा छल कपट किया कि उसका पूरा परिवार ही नष्ट हो गया। अब परिवार नष्ट हो गया, जैसे कि मान लीजिए आप किसी के दोस्त हैं और आपके दोस्त ने आपकी जिम्मेवारी पर या फिर कहीं से पैसा लिया और आपने उस पैसे का गबन, आपने आपके हाथ में वो पैसा आया अपने फ्रेंड को देने के लिए और आपने उस पैसे का उसको धोखा दे के उसको नुकसान कर दिया। वो परिवार ऑलरेडी परेशानी में था आपका दोस्त, और आपने उसके साथ इतना बड़ा धोखा कर दिया कि वो डिप्रेशन में चला गया, उसने सुसाइड कर लिया, बाकी लोग परेशान हो गए, वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो गए। यानी कि उनके परिवार की ज़मीन पर आपने कब्जा कर लिया या कुछ भी कर लिया। एक जालिमाना आपने दिल में कोई ऐसी चाहत रखी, एक लालच आपके दिल में ऐसा आया कि वो लालच किसी दूसरे परिवार को उजाड़ दे, तो ये कारण बनता है ऋण का। और कई बार आप रिश्तेदारी में या ससुराल में अपने कहीं पर धोखा करते हैं तो ये भी कारण बनता है ऋण का, और ये पूर्व जन्मों से आपके साथ चला आता है। तभी राहु का अगर ऋण बनता है तो इंसान के ससुराल के साथ भी बुरे कनेक्शन बन जाते हैं। इंसान ससुराल वालों से प्रताड़ित होता है, ससुराल वालों के साथ उनके कोर्ट केस, झगड़े, बड़े-बड़े झगड़े चलते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऋण बन गया आपका राहु का। पर इसके साथ साथ जो मैंने आपको निशानियाँ बताई, और भी निशानियाँ हैं जो कि इंसान को इस ऋण से प्रभावित करती हैं। इंसान जहाँ रहता है उसके घर के आसपास ये चीज़ें दिखाई देती हैं, जैसे कि उसका घर कहीं पर होगा तो उसकी साउथ की दीवार के आसपास कहीं पर वीराना होगा, या उसकी साउथ की तरफ अगर देखे तो वहाँ पर कहीं पर उसके शमशान होगा। अब वो शमशान यानी कि उस दिशा की ओर से शमशान होगा, ज़रूरी नहीं घर के पास शमशान हो। उसकी दिशा के उत्तर की तरफ उसका शमशान होगा या उजाड़ ज़मीन पड़ी होगी, कोई ज़मीन जिसका कोई मालिक नहीं है या सरकारी ज़मीन है, उजा बिल्कुल उजाड़ पड़ी पड़ी हुई है, कोई उसका देखभाल करने वाला नहीं है। या आपके घर के साथ के ही प्लॉट कई बार ऐसे होते हैं कि वो प्लॉट पड़ा हुआ है, चार भाई थे आपस में लड़ रहे हैं तो प्लॉट वीरान पड़ा हुआ है, कई बार ऐसा भी होता है। और दूसरी चीज़ें, अगर आपका मकान है तो मकान की दहलीज़ दहलीज़ अगर उस दहलीज़ के नीचे से कहीं पर, कई गांव में भी देख सकते हैं तो नालियाँ जाती हैं, वो गंदी नालियाँ, ये सब राहु की निशानी है। और यहाँ पर तभी कहा जाता है कि अपनी दहलीज़ को साफ़ रखें। अगर नाली है तो उसमें पानी डालते रहें, आप सफाई कर्मचारी को बुला के साफ़ कराते रहें, नहीं तो खुद ही साफ़ कर लो। और इसके साथ साथ कई बार क्या होता है कि आपका मकान साथ में है और मकान के साथ में कहीं पर ढाबा खुला हुआ है या कोई होटल है या फिर कोई ये भड़बूजे जिसे हम कहते हैं वो लोग होते हैं, यानी कि आपके मकान के साथ में कोई भट्टी लगी हुई है। अब वो भट्टी समझ लीजिए, यहाँ पर ये ऋण की मुख्य निशानी है। ऐसे लोग ही परेशानी में ज़्यादा आते हैं जिनके साथ ऐसे लक्षण जितने मिलते जाते हैं।
अब ज़रूरी नहीं कि हर एक के घर के पास भट्टी हो, पर यहाँ पर यह ज़रूर होता है कि घर की दहलीज गंदी हो, यानी कि आप गंदगी रखते हैं, वहाँ पर आप डस्टबिन रखते हैं कि सफाई कर्मचारी आएगा, दरवाज़ा खोलेगा, डस्टबिन उठाएगा, चला जाएगा। क्यों? आपने अपनी सहूलियत के लिए अपने घर के दरवाजे को, मुख्य दरवाजे को ही गंदा कर दिया, यानी कि आप ऑलरेडी ऋण के प्रभाव में हैं और आपने अपनी दहलीज को भी गंदा करके और ऋण के प्रभावों को बढ़ा दिया। तो यहाँ पर ऋण के प्रभावों को कम करने का तरीका यही है कि राहु को सही रखें, अपने ससुराल से सही संबंध रखें। ये एक पॉजिटिव तरीके हैं जो कि सिंपल नॉर्मल लाइफ में किए जा सकते हैं। बाकी इसका उपाय मैं आपको बता रहा हूँ कि हमें प्रैक्टिकल जो हमारे daily day to day life में जो हमारे साथ एक हम बिहेवियर करते हैं, अपने दिनचर्या में शामिल कर सकते हैं, उन चीज़ों को शामिल करते हुए हमें उपायों की तरफ बढ़ना चाहिए। सबसे पहले हमें यह करना है कि अपने से जो लो क्लास लोग हैं, जो सफाई कर्मचारी आता है, उसके साथ सही संबंध रखें, उसको मदद करते रहें, उसको कुछ ना कुछ मीठा देते रहें, त्यौहार पे कुछ ना कुछ देते रहें, आपका राहु सही रहेगा। जो अंगहीन व्यक्ति होते हैं, जो डिसेबल्ड होते हैं, फिजिकली डिसेबल्ड होते हैं, उनको कुछ ना कुछ आप मदद करते रहें। आप मदद करते रहेंगे तो यहाँ पर राहु सही होगा। और अपने ससुराल से सही संबंध रखें, नशे वगैरह से दूर रखें, अपने अंदर एक अच्छी आवृत्ति बना के रखें, लोगों के साथ छल कपट मत करें। जितना करेंगे उतना इस ग्रह अपनी जो समस्या है और ऋण समस्या है इसको बढ़ाएंगे। अब इसका उपाय जो लाल किताब के अकॉर्डिंग है वो ये है कि आपको सभी खून के रिश्तेदारों को गिन लेना है। मान लीजिए 4, 5 या 10 लोग हुए तो उन सब से आपको एक एक नारियल लेना है। अब नारियल लेने के लिए आप तो नहीं जा पाओगे। अगर आजकल की बात करें कि कौन सा रिश्तेदार किसके पास जाके बोले भाई एक नारियल दे दो, तो वो सामने वाला ही मन में डाउट क्रिएट कर देगा, ये नारियल क्यों मांग रहा है। तो इसका तरीका ये है कि आप अपना 1 रुपया इकट्ठा करें, सामने वाले का 10 गुना यानी कि 10 रुपया। आपने सारा पैसा इकट्ठा कर लेना है और आपने ये काउंट कर लेना है कि कितने रिश्तेदार हैं। जितने भी रिश्तेदार हैं आपने दुकान पे जाना है, आपके पास जितना पैसा इकट्ठा हुआ था, मान लीजिए 1000 रुपया ही इकट्ठा हो गया, मगर रिश्तेदार 10 हैं, तो आपने सारे के सारे पैसे उस दुकानदार को दे देने हैं और बोलना है कि मुझे इतने ही नारियल चाहिए, जो बचता है तू रख ले। यानी कि आपने सबके पैसे इकट्ठे किए अपने पास से, 1 रुपया अपना, 10 रुपया सामने वाले का, यानी कि 10 गुना आपने अपनी जेब से सबका पैसा इकट्ठा किया। और ये सारा पैसा इकट्ठा करके जो ग्रह, अब यहाँ पर आपको समझ लेना है कि खाना नंबर 12 में कौन सा ग्रह बैठा हुआ है। यहाँ पर उपाय के दिन की एक इम्पोर्टेंस है। इम्पोर्टेंस यहीं पर लोग गलती करते हैं, वो गलती ये करते हैं कि सीधा इकट्ठा किया और जाके जल प्रवाह कराए। ऐसा नहीं करना है। सबसे पहले हमें तिथि देखनी है। तिथि क्या है? चतुर्थी, नवमी और चतुर्दशी तिथि नहीं होनी चाहिए, सबसे पहला रूल। दूसरा रूल कि खाना नंबर 12 में कौन सा ग्रह बैठा हुआ है। मान लीजिए सूर्य बैठा हुआ है तो आपको उपाय करना है संडे को।
ठीक है, मान लीजिए शुक्र बैठा है तो शुक्रवार को उपाय करें, अगर मंगल बैठा है तो मंगलवार के दिन उपाय करें। ये तरीका होता है कि आपको जितनी आप इस चीज़ को अच्छे से वो करेंगे उतना ही अच्छे से उसका असर होगा। और ये उपाय आपको साल में एक बार करते रहना है, जब तक आप कर सको, जितना लंबा आप कर सको तभी इस उपाय का आपको बेनिफिट मिलेगा। एक बार करने से सही नहीं होगा। क्या ये ऋण आपको पता है कि आपको कितने जन्मों से चला आ रहा है? नहीं पता है। तो जितना आप लंबा करते रहोगे, जितना आप परिवार के लोगों को शामिल करके इस ऋण से मुक्त कराते रहोगे, आपका भला होता रहेगा। नमस्कार।